कई बार ऐसा होता है कि किचन में रखे हुए चावलों में घुन लग जाते हैं। ऐसे में आप कुछ घरेलू नुस्खों की मदद से कीड़ों को आसानी से निकाल सकते हैं ताकि आपके चावल खराब ना हो। तो चलिए जानते हैं क्या है वह तरीका।
दाल चावल और आटा भारतीय किचन में पाई जाने वाली ऐसी चीजें हैं जिन्हें लोग स्टोर करके रखते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जब हम इन्हें ज्यादा मात्रा में स्टोर कर लेते हैं तो कुछ समय बाद इनमें घुन यानी कीड़े लग जाते हैं। ऐसे में अक्सर लोग इसे बेकार समझकर फेंक देते हैं, क्योंकि जब ये ज्यादा मात्रा में लग जाते हैं तो इनको साफ करना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसको फेंकने का मन भी नहीं होता और खाया भी नहीं जाता। ऐसे में आप भी सोचते होंगे कि आखिर कैसे आप इनमें लगे कीड़ों को निकाल सकते हैं या फिर कीड़े लगने से इसे बचा सकते हैं। दरअसल अनाज में कीड़े लगने की वजह होती है उसे सही तरीके से स्टोर ना करना। जब आप इनको सही तरीके से स्टोर नहीं करते हैं, उस दौरान हुई गड़बड़ी के कारण ही चावल, आटा और दाल में कीड़े लग जाते हैं। आज हम आपको ऐसे घरेलू नुस्खे बताएंगे जिनको करने के बाद आपके स्टोर में रखी चीजों पर कभी भी कीड़े नहीं लगेंगे। तो आइए जानते हैं अनाज को स्टोर करने का सही तरीका क्या है। अब देखो, अनाज में कीड़े लगने से बचाने के लिए आपको बस हींग चाहिए। हींग का इस्तेमाल खाना बनाने में किया जाता है। इसकी महक इतनी तेज होती है कि खाने में स्वाद के साथ एक अलग सुगंध भी लेकर आती है। बता दें कि हींग की तेज महक अनाज में मौजूद कीड़े और घुन को दूर भगाने में मदद करती है। आप इसे अपने कंटेनर में रख सकते हैं, इससे कोई नुकसान भी नहीं होगा। आपको बस हींग को एक कपड़े में बांध लेना है। अब इस पोटली को दाल, चावल, मटर जैसे साबुत अनाज वाले कंटेनर में रख दें। ध्यान रखें कि हींग को कपड़े की कई परतों में रखना होगा। यह गंध को अनाज में जाने से रोकता है और इससे आपका अनाज सुरक्षित रहता है। तो अब अगर आप चाहते हैं कि आपका भी अनाज खराब ना हो तो आप इस तरीके को जरूर अपना सकते हैं और अपने अनाज को बचा सकते हैं।